Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी लॉ स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारी लॉ सिंप्लीफाइड सीरीज के अंडर में एक और वीडियो लेक्चर। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ब्रीफ में डिस्कस करेंगे stages of crime के बारे में आईपीसी के अंडर में। Stages of crime के बारे में आज हमारा डिस्कशन का पर्पस क्या है? पर्पस इसलिए है क्योंकि जब कभी भी हम क्रिमिनल लॉ को पढ़ते हैं तो सबसे पहले शुरुआत होती है Stages of Crime को पढ़ने की और Stages of Crime को समझने की। अगर हमें crime के स्टेजेस पता है तो आगे के सेक्शंस को हमें किस तरीके से डील करना है वो जरा आसान हो जाता है, और इंडेक्स को और किस फ्लो में हमें उस बेयर एक्ट को पढ़ना है वो भी हमारे दिमाग में क्लियर हो जाता है। इसलिए आज के इस वीडियो लेक्चर में हम अपने दिमाग में कॉन्सेप्ट बिल्ड करेंगे कि crime के स्टेजेस क्या होते हैं। तो आज जैसा कि हम यहाँ ऊपर देख सकते हैं different stages of crime को हम पढ़ने वाले हैं आईपीसी के अंडर में। अब यहाँ स्पेशली हमने आईपीसी क्यों लिखा है, चलिए आइए सबसे पहले शुरुआत वहीं से करते हैं। जैसा कि हमें पता है क्रिमिनल लॉ के बारे में अगर बात करी जाए तो, तो हमारे सबसे इंपॉर्टेंट बेयर एक्ट्स हैं, एक है आईपीसी और एक है सीआरपीसी, यानी कि Indian Penal Code and Code of Criminal Procedure. अब ये आईपीसी और सीआरपीसी के बीच में फर्क क्या है? आईपीसी डील करता है पीनल लॉज के बारे में, यानी कि वो ऑफेंसेस के बारे में बताता है जो अगर कॉन्स्टिट्यूट होंगे तो वो एक crime कहलाएंगे हमारी सोसाइटी में। सीआरपीसी जो है वो क्या बताता है, वो एक ऐसा प्रोसीजर बताता है कि अगर ये crime कमिट हो गया आईपीसी के अंडर में तो किस प्रोसीजर के तहत उसको सजा दी जाएगी, यानी कि उसको कौन से मजिस्ट्रेट के पास ले जाएंगे, वो मजिस्ट्रेट उसको कैसे न्याय देगा, किस तरीके से वो दोनों पार्टीज को सुनेगा, किस तरह से वो एविडेंसेस को रिकॉर्ड करेगा, और आखिरी में वो जजमेंट देके किस तरीके से वो या तो वो एक्विट करेगा और या तो वो क्या करेगा, कन्विक्ट करेगा। कन्विक्ट और एक्विट का मतलब बहुत सिंपल है। एक्विट का मतलब होता है छोड़ देना, बाइज्जत बरी करना, और कन्विक्ट का मतलब होता है सजा देना। On the other hand IPC में क्या है, आईपीसी में केवल ऑफेंसेस डिस्क्राइब्ड है, यानी कि आईपीसी को अगर हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि कौन-कौन से काम को करने से वो एक ऑफेंस कहलाएगा और उसमें हमें कितनी पनिशमेंट मिल सकती है। ये फर्क है आईपीसी और सीआरपीसी का। अब मैंने अभी इस वक्त आपको आईपीसी और सीआरपीसी के बीच का फर्क क्यों समझाया, इसलिए समझाया क्योंकि अभी हम बात करने वाले हैं आईपीसी के कॉन्टेक्स्ट में, यानी कि आईपीसी के कॉन्टेक्स्ट में स्टेजेस क्या हैं। अब हमें यहां पे ये समझने वाली बात है कि आईपीसी केवल ऑफेंस के बारे में बात करता है, इसलिए अगर हम Stages of Crime की बात करेंगे तो आईपीसी के कॉन्टेक्स्ट में Stages of Crime होगा कि कौन से इंटेंट्स के साथ वो crime करने का इंटेंट शुरू हुआ और जैसे ही वो crime हो गया वैसे ही क्या हो जाएगा, आईपीसी का स्टेजेस खत्म हो जाएगा। लेकिन जब हम सीआरपीसी की बात करते हैं तो जब आईपीसी का ऑफेंस हो जाएगा तब सीआरपीसी के Stages of Crime शुरू होंगे, यानी कि क्रिमिनल लॉ की प्रोसीडिंग के स्टेजेस शुरू होंगे सीआरपीसी में ऑफेंस खत्म हो जाने के बाद। इसलिए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आईपीसी के Stages of Crime और इसका सेकंड पार्ट हम वीडियो लेके आएंगे जल्दी ही, जिसमें हम डिस्कस करेंगे इन ब्रीफ सीआरपीसी के Stages of Crime के बारे में या क्रिमिनल प्रोसीडिंग के बारे में। एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बता दूं, आईपीसी के Stages of Crime में केवल चार स्टेजेस हैं, लेकिन जब हम सीआरपीसी को डील करते हैं तो पंद्रह से ज्यादा स्टेजेस को हम इन ब्रीफ पढ़ते हैं। तो अगला वीडियो और भी इंटरेस्टिंग होगा। फिलहाल हम शुरू करते हैं हमारे इंडियन पीनल लॉ के अंतर्गत हमारे stages of crime के बारे में। तो जैसा कि आपको यहाँ बड़ा सा लिखा दिख रहा है crime, और अब हमें इसके अंडर में पढ़ना है कि इसके चार स्टेजेस क्या हैं। नंबरिंग मैं यहां से पहले से ही कर देता हूं ताकि आपको क्लियर रहे, first, second, third and fourth. चलिए जरा देखते हैं। सबसे पहले किसी भी चीज को करने के लिए जरूरत है उसका इंटेंट होना, यानी कि इंटेंशन। अगर आपके दिमाग में ये पॉइंट क्लियर है कि मुझे आगे क्या करना है, तो ये बात मान ली जाएगी कि आपने सोच समझ के उस काम को किया। जैसा कि हम आमतौर पे भी कहते हैं कि अगर आपने कोई काम किया हो और अगर आपका उसका इंटेंशन ही नहीं था काम करने का, तो शायद आपको माफी मिल सकती है। इसीलिए किसी भी crime को करने के लिए सबसे पहला और जो सबसे फर्स्ट स्टेप है वो है intention. Intention of committing such crime, यानी कि आपके दिमाग में यह इंटेंट होना चाहिए कि आप उस crime को कमिट करना चाहते हैं। अगर आपके पास उसका इंटेंशन आ चुका है तो उसके बाद जो अगला स्टेज होगा वो होगा प्रिपरेशन का, यानी कि अब आपको तैयारी करनी होगी उस crime को कमिट करने की। वो तैयारी किसी भी तरह की हो सकती है। ये हो सकती है कि अगर आप किसी का मर्डर करना चाहते हैं तो आप चाकू खरीदने चले गए, अगर आप किसी को जहर देना चाहते हैं तो आप जहर खरीदने चले गए, अगर आप किसी को सिर्फ धक्का देना चाहते हैं तो आपने क्या किया, तैयारी शुरू करी, आप जाके देखने लगे कि किस समय बिजली गुल होगी ताकि सीसीटीवी बंद हो और मैं उसको धक्का दे पाऊं। इस तरह की चीजों को अगर आप crime करना चाहते हैं तो सबसे पहले इंपॉर्टेंस है इंटेंशन की और दूसरी है प्रिपरेशन की टू अकम्प्लिश सच crime, यानी कि वो जो एक्ट है, वो जो पूरा एक्ट कंप्लीट हो रहा है किसी crime को करने के लिए, उसकी तैयारी को करना या कोई भी ऐसा काम करना जो कि उस एक्ट में आपको हेल्प करेगा, उसको हम कहेंगे प्रिपरेशन। इसके बाद अगला क्या है हमारे पास, इसके बाद अगला है अटेम्प्ट। अटेम्प्ट करना मतलब उस crime को कमिट करने की कोशिश करना। अटेम्प्ट में और कंप्लीशन में बहुत महीन फर्क है। फर्क यह है कि अगर आप मान लीजिए अगर आप किसी को चाकू मारना चाहते हैं और अगर आप चाकू लेके उसके पीछे दौड़े, या आपने अपना चाकू उसकी तरफ फेंका, या अगर आपने अपने चाकू को उठाया और उसको बोला कैच it और फेंक दिया, तो उन तीनों के तीनों केसेस में आपने अटेम्प्ट किया कि वो crime कमिट हो जाए, तो वो होगा अटेम्प्ट, यानी कि आपने शुरुआत करी, इनिशिएट किया, यानी कि ट्रेन को अगर 160 की स्पीड में चलना है तो सबसे पहले ट्रेन को स्टेशन को छोड़ना होगा ना, स्पीड को पकड़ना होगा ना, तभी तो धीरे धीरे स्पीड पकड़ेगी। तो वो अटेम्प्ट पहला इनिशिएशन है crime को कमिट करने का, और उसके साथ ही साथ आखिरी में आता है अकम्प्लिशमेंट, यानी कि जो crime आप करना चाहते थे वो आपने कर दिया, चाकू जो आपको मारना था वो इस इंसान के सीने में चुभ गया और उस इंसान की मृत्यु हो गई। तो ये है stages of crime चार मेजर। अब क्या ये वीडियो यहीं खत्म हो जाएगा सर? नहीं, हम किसी भी चीज को स्क्रैच से समझते हैं और उसको पूरी तरीके से डिकोड करते हैं, तो यहां भी हम इस टॉपिक को अच्छे से डिकोड करेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं अजय और विजय जी का। मान लेते हैं कि एक पर्सन है अजय और उनके साथ के एक दोस्त है विजय। विजय जी टोपी वोपी पहनते हैं, अजय जी को पसंद नहीं आता क्योंकि अजय जी की हेयर स्टाइल यहीं से दिख रही है, काफी फैंसी है। तो अजय जी के दिमाग में एक बात आई कि मैं विजय को मार दूंगा। अब यहां पे क्या हुआ, ऊपर जरा देखिए, I want to kill Vijay and now I will kill Vijay. इन्होंने क्या सोचा, इन्होंने मन में यह सोचा कि मैं विजय को मारना चाहता हूं और अब मैं विजय को मार दूंगा। ये आएगा इंटेंशन के अंडर में, और यहीं से हमें एक नया शब्द मिला, मेंस रिया।
मेंस रिया आईपीसी की लैंग्वेज में इंटेंशन को मेंस रिया कहा जाता है। तो अगर कभी भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है मेंस रिया को लेकर तो आपको पता होना चाहिए कि वो बात कर रहा है इंटेंशन की। जो आपके दिमाग में इंटेंशन है उस crime को कमिट करने का, उसी को मेंस रिया कहते हैं। यानी कि अजय विजय को मारने के लिए जब ये सोचेगा कि मुझे उसको मारना है, मेरा ये इंटेंट तैयार हो चुका है, तो वो कहलाएगा इंटेंशन स्टेज पे। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम आगे जाएं और देखें कि किसी समय अजय ने प्रिपरेशन शुरू करी। कैसे प्रिपरेशन शुरू करी? अजय ने परचेज किया एक नाइफ, किसको मारने के लिए? विजय को मारने के लिए। अगर ये अजय नाइफ को परचेज करता सब्जी काटने के लिए तो शायद ये प्रिपरेशन में नहीं आता, लेकिन अजय ने जो इंटेंशन सोचा था इससे पिछली वाली स्लाइड में कि मैं मारना चाहता हूं विजय में, उसके तहत उसने मार्केट से जाके एक नाइफ खरीदा। अब वो आ जाएगा प्रिपरेशन के क्लॉज में। जैसा कि हमने पिछली दो स्लाइड्स में देखा था कि सबसे पहले इंटेंशन है, उसके बाद प्रिपरेशन है, तो यहां प्रिपरेशन अजय जी ने शुरू कर दी है। इसके बाद अगले स्टेज पे अजय जी ने विजय जी को स्टैब करने के इंटेंट से चाकू से आगे बढ़े और उसको दौड़ाया। इस केस में क्या होगा? अटेम्प्ट होगा। यानी कि इस वक्त अजय जी जो हैं वो अटेम्प्ट कर रहे हैं मर्डर का। जैसा कि आपने बहुत सारी मूवीज में सुना होगा अटेम्प्ट टू मर्डर, ये उसी का एग्जाम्पल है कि यहां पे इन्होंने मारने की विजय को कोशिश करी और ये अटेम्प्ट के क्लॉज के अंडर में आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आगे आखिरी स्टेज क्या है? अकम्प्लिशमेंट। जैसा कि दिख रहा है अजय जी ने क्या किया, विजय जी को चाकू मार दिया और यहां पे क्या हुआ? अकम्प्लिशमेंट, और एक शब्द नीचे लिखा हुआ है एक्टस रियस। एक्टस रियस बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है आईपीसी का, जो बताता है कोई एक्ट या ओमिशन का होना। इसका मतलब क्या है? तो हमें यहां पे दो शब्द मिल रहे हैं। पहला हमें शब्द मिला मेंस रिया का और दूसरा हमें शब्द मिला एक्टस रियस का। एक्टस रियस और मेंस रिया ये दो सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है Stages Of Crime IPC में, और आगे हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बट I hope अभी तक आपको Stages Of Crime समझ में आ चुके होंगे। आगे हम जरा डिस्कस करते हैं कि मेंस रिया और एक्टस रियस होता क्या है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि एक्टस रियस का मतलब होता है कोई एक्ट या ओमिशन, और मेंस रिया का मतलब होता है कि आपके दिमाग का कोई इंटेंशन जो आपने मेंटली सोचा हो कि मेरा ये इंटेंट है कि मैं इसको मारना चाहता हूं, और जो पहली बार आपने सोचा वही कहलाएगा मेंस रिया। तो जरा देखते हैं, एक लीगल मैक्सिम है हमारे पास जो आईपीसी में सबसे ज्यादा कॉमनली यूज होता है, एक्टस नॉन फसिट रियम निसी मेंस सिट रिया। बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ा सर, बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ा, कोई बात नहीं, इसका मतलब नीचे लिखा हुआ है उसको हम देखते हैं और हमें केवल थोड़ा सा याद करना है, उसके बाद हम क्लियर कर लेंगे। मेंस रिया यहाँ पे हमें लिखा हुआ दिख रहा है, ये मेंस अंडरलाइंड है, ये रिया अंडरलाइंड है। अगर एग्जाम में कभी आता है तो हम इस तरीके से उसको डिकोड कर सकते हैं। An act does not itself make one guilty unless the mind is also guilty. कोई भी कार्य, कोई भी अटेम्प्ट, कोई भी कोशिश, कोई भी आ, काम जो हम करने जा रहे हैं वो तब तक गिल्टी नहीं कहलाएगा जब तक आपका माइंड गिल्टी नहीं था। ऐसा हो सकता है कि कोई पर्सन जो है वो बिल्कुल भी इस माइंडसेट से नहीं था कि मुझे किसी को चोट पहुंचानी है, लेकिन उसके पैर के नीचे केले का छिलका आया, उसके हाथ से जो बर्तन थे वो गिरे और सामने वाले के सर पे गिरे और सर फट गया, तो इस केस में वो पर्सन गिल्टी नहीं माना जाएगा। क्यों नहीं माना जाएगा? इसलिए नहीं माना जाएगा क्योंकि उसके पास मेंस रिया नहीं था, उसका इंटेंशन नहीं था उसको हर्ट करने का। और यही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है crime का कि आपके दिमाग में इंटेंशन होना चाहिए कि आप किसी को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं या वो क्रिमिनल ऑफेंस को करना चाहते हैं। आगे बढ़ते हैं। Mens rea is considered as the very first stage of the crime. Mens rea को हम कंसिडर करते हैं किसी भी crime का पहला स्टेज, जो कि हम अपनी टेबल में भी देख चुके हैं कि सबसे पहले इंटेंशन ही होना चाहिए। अगर इंटेंशन है तो crime आगे बढ़ेगा, अगर इंटेंशन ही नहीं है तो crime वहीं पर रोक दिया जाएगा। अब हमारे पास है हरिप्रसाद राव जी का केस जो कि 1951 का था, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, a person should not be judged guilty for a crime unless he possessed a guilty mind. एक पर्सन को किसी भी crime के लिए गिल्टी तब तक नहीं माना जाएगा जब तक कि ये प्रूफ ना हो जाए कि उसका माइंड भी गिल्टी था। अगला केस हमारे पास आता है Kartar Singh versus state of Punjab का। Statutory penal provisions must be read with the elements of mens rea unless a statute either expressly or by necessarily express that there are exceptions to mens rea, mens rea will be applicable. ये केवल केस में इतना बोला गया था कि कभी भी हमेशा जो स्टैट्यूटरी प्रोविजंस है, यानी कि जो लॉज है उनको देखा जाएगा, और अनटिल एंड अनलेस किसी लॉ में एक्सप्रेसली मेंशन हो कि अगर इस केस में मेंस रिया नहीं है, यानी कि अगर इस केस में इंटेंशन उस इंसान का नहीं भी है और तब भी crime हुआ है, तब भी उसको पनिशमेंट दी जाएगी। एक्सेप्शंस हैं, और अगर एक्सेप्शंस नहीं दिया हुआ है तो उस इंसान का इंटेंशन होना बहुत जरूरी है। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास है Kartar Singh versus state of Punjab का, जहां पे हमने इसको पढ़ चुके हैं। और अगला हमारे पास केस आता है Om Prakash versus state of Punjab का। ओम प्रकाश और स्टेट ऑफ पंजाब एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है मेंस रिया को समझने के लिए। क्या है इस एग्जाम्पल में? इसमें defendant does not give the food to his wife for several weeks and he is now liable for murder. एक इंसान ने अपनी वाइफ को एक कमरे में बंद कर दिया और उसको कई हफ्तों तक खाना नहीं दिया। अब इस केस में वो उसको सिर्फ खाना नहीं दे रहा था, लेकिन वो उसको जान से मारने की कोशिश नहीं कर रहा था, लेकिन ऐसा नहीं है। कोर्ट ने ऐसा माना कि नहीं, ये पर्सन जो है वो उसको जान से मारने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि उसका इंटेंट यही था, वो उसको खाना इसीलिए नहीं दे रहा था ताकि वो भूखी मर जाए। उसके दिमाग में ये इंटेंशन आ चुका था कि मैं खाना नहीं दूंगा। उसको एक कॉम्प्लिकेशंस पता थी कि अगर एक हफ्ते मेरी बीवी खाना नहीं खाएगी तो उसकी तबीयत खराब हो सकती है और हो सकता है उसकी जान भी चली जाए। और इस इंटेंट से उसने ये काम किया, भले ही उसने पूरा कोई एक्ट नहीं किया जान से इमीडिएटली मार देने का, लेकिन उसका कोई भी एक्ट या ओमिशन जो कि इस बात को ये बताता हो कि वो इंटेंशन प्रूव कर रहा हो कि उसको पता है कि मैं ये मर्डर कर सकता हूं, मेरे इस एक्ट की वजह से कॉम्प्लिकेशंस होंगे एक ऑफेंस के, तो वो मर्डर माना जाएगा, या इस केस में अगर माना जाए तो वो मेंस रिया एक्सेप्ट किया जाएगा और उसको crime मान लिया जाएगा। अब अगला हमारे पास जो शब्द आता है वो आता है एक्टस रियस का। एक्टस रियस कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है, एक्ट या ओमिशन के बारे में बात करता है। कुछ लोग बोलेंगे एक्ट या ओमिशन का मतलब ही नहीं पता हमें। एक्ट और ओमिशन का कोई टफ मतलब नहीं है। एक्ट का मतलब होता है कोई चीज को करके कोई crime करना, और ओमिशन का मतलब होता है कोई काम को ना करके कोई, आ, कोई काम को ना करके किसी crime को कर देना। एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर मैंने एक चाकू उठाया और उसको अपने बिल्डिंग के फिफ्थ फ्लोर से एक बहुत बड़ी पब्लिक की भीड़ के बीच में फेंका, तो मैंने एक एक्ट किया है जो कि एक crime कॉन्स्टिट्यूट करेगा।
मान के चलिए कि मैं किसी को देख रहा हूं कि वो सुसाइड करने वाला है, या मान के चलिए मैं किसी डूबते हुए बच्चे को देख रहा हूं किसी नदी में और मेरे को तैरना आता है, मैं फिर भी वहां बैठा हुआ हूं, तो मैंने ओमिशन यानी कि मैंने कोई कार्य ना करके उसको crime को कमिट किया कि मैंने उसको बचाया नहीं। इसमें कई एक्सेप्शंस हैं, लेकिन अभी हमारे पास समझने के लिए एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। ठीक है, It is a Latin term which means guilty action. Actus reus का जो लैटिन वर्ड है उसका रियल में मीनिंग होता है गिल्टी एक्शन। कोई एक ऐसा एक्शन करना, कोई एक ऐसा फिजिकल काम करना जो गिल्टी प्रूव करे आपको। The physical component of a crime is known as actus reus. यहां पे देखिए मेंटल एलिमेंट था और फिजिकल एलिमेंट था। मेंटल एलिमेंट को हम कहते हैं मेंस रिया, इंटेंशन जो कि दिमाग में बना, और जब हमने जब हमने वो इंटेंशन अपने दिमाग में बना लिया और जो एक्ट किया हमने उसके बेस पे, उसको एक्टस रियस कहते हैं, जो कि एक फिजिकल कंपोनेंट है। ओमिशन का मतलब क्या है? ओमिशन का मतलब है occasionally an omission can amount to the actus reus of a crime. कभी कभार ओमिशन भी जो है क्या हो सकता है, किसी crime को कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए एक एक्ट बन सकता है, यानी कि किसी कार्य को ना करना भी किसी crime को करने की वजह बन सकती है। इसका एक एग्जांपल जो मैंने आपको दिया उसको देखिए। If you see a child drowning in the shallow water and you do nothing to save the child, you will not incur criminal liability for your inaction, no matter how easy it may have been for you to save the child's life. आपके ऊपर भले ही वो क्रिमिनल चार्ज ना लगे, भले ही आप मान के चलिए कि एक बहुत ही छिलछिले पानी में एक बच्चा डूब रहा था, आप दूर से बैठ के उसको देख रहे थे, ये एक ओमिशन है, यानी कि आपने, आप उस बच्चे को बचा सकते थे, आपने उस बच्चे को नहीं बचाया। क्यों? क्योंकि आपने कोई कार्य नहीं किया, आपने आपको उस कार्य करने से रोका, इसी को ओमिशन कहते हैं। अब इसमें आपके ऊपर क्रिमिनल चार्ज लगेगा कि नहीं, हम ये केस टू केस वेरी कर सकता है। आइडियली उस उस केस में आपके ऊपर क्रिमिनल चार्ज नहीं लगेगा, लेकिन एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है एक्ट और ओमिशन के शब्द को समझने के लिए। तो ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने इन ब्रीफ डिस्कस किया stages of crime के बारे में, और अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सीआरपीसी के स्टेजेस ऑफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग के बारे में। तो इस वीडियो को आप क्लियर रखिएगा ताकि अगले वीडियो आपको और भी अच्छी तरीके से समझ में आए। अभी भी अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं। और जाने से पहले मैं एक बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि जैसा हम सब जानते हैं कि छत्तीसगढ़ ADPO की वैकेंसीज आने वाली हैं और Competition Community का बिलासपुर सेंटर, यानी कि बिलासपुर से मैं अभी जहां से आपसे बात कर रहा हूं, वो ADPO की नई बैचेस लेके आ रहा है बहुत ही जल्द। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं ADPO बनने के लिए और as an ADPO Chhattisgarh state को सर्व करने के लिए और अपनी तैयारी को बहुत जोरदार बनाने के लिए, तो आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं और हमारे इस वीडियो के लिंक में आपको उसकी डिटेल्स भी मिल जाएंगी। उसके साथ ही साथ आप, आप हमारी Competition Community की वेबसाइट पे भी जाके उन डिटेल्स को विजिट कर सकते हैं और हमारे कॉलिंग नंबर्स पे कॉल करके आप एडमिशन प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best and अपनी प्रिपरेशन को हमेशा शार्प रखिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।